नमस्कार दोस्तों, मैं अनुराग कुमार आपका स्वागत करता हूं आपके अपने शो पाँच का पंच में। चलिए आगे बढ़ते हैं। जैसा कि दोस्तों दिखा रखा है यूट्यूब, आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ऐसे ही नवीनतम वीडियो कंटिन्यू देख सकते हैं। जैसा कि अभी मैथ के वीडियो भी शुरू हो गए हैं, I B P S R R B आ रही है, मैथ के वीडियो शुरू हैं। GPSC के लिए हमारा पूरा प्रयास है हम नए नए वीडियो आप तक पहुंचा सकें। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए नए वीडियो। चलिए हम अब अपने अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। पहला प्रश्न, हाल में ही किस राज्य ने अपना नया प्रतीक चिन्ह जारी किया है? हाँ दोस्तों, हाल में ही किस राज्य ने अपना नया प्रतीक चिन्ह जारी किया है? चार ऑप्शन आपके पास है, छत्तीसगढ़, झारखंड, तेलंगाना या उत्तराखंड। तो दोस्तों इसका सही जवाब है झारखंड। जैसा कि आप देख रहे हैं, state of Jharkhand, government of Jharkhand ने अपना एक नया प्रतीक चिन्ह जारी किया है। तो इसके बारे में अब मैं आपको जानकारी दूं कि इसका हरा रंग क्यों है। इसका हरा रंग इसलिए रखा है कि संपूर्ण राज्य में फैली हरियाली व वन संपदा का ये एक प्रतीक है। ठीक है, आप नेक्स्ट रो में देख रहे होंगे हाथी का सिंबल बना हुआ है। ये क्यों है कि राज्य के ऐश्वर्य और प्रचुर प्राकृतिक संसाधनों को दर्शाता हाथी झारखंड के महान इतिहास, शक्ति और सामूहिक बुद्धिमत्ता का प्रतीक है। ठीक है दोस्तों, अब तीसरे रो में आप देख रहे होंगे प्लास का फूल है, फ्लेम ऑफ फॉरेस्ट। क्या दोस्तों, फ्लेम ऑफ फॉरेस्ट के नाम से ये मशहूर है। फ्लेम ऑफ फॉरेस्ट के नाम से प्रसिद्ध पलास या दुसु का फूल झारखंड के प्राकृतिक सौंदर्य एवं सुंदरता को प्रतिबिंबित करता है दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट में आप देखें फोर्थ रो में ये देखिए, ये क्या है? ये स्थानिक उत्सव है। स्थानिक त्योहारों को चित्रित करने वाले जनजातीय कला को नए राज्य चिन्ह में स्थान दिया गया है, जो राज्य की समृद्ध और विविधतापूर्ण परंपराओं के साथ उसकी निराली संस्कृति और धरोहर का बोध कराते हैं। ठीक है दोस्तों, और अंत में आप देखेंगे भारत का अशोक स्तंभ। ये राज्य चिन्ह क्या है? ये नया जो राज्य चिन्ह है केंद्रीय भाग में उकेरा गया है इसके। ठीक है दोस्तों, अशोक स्तंभ भारत के उत्तम सहकारी संघवाद, जिसमें झारखंड की सहभागिता एवं अद्वितीय भूमिका को रेखांकित करता है। ठीक है दोस्तों, अब हम अगर झारखंड में देखें तो झारखंड की राजधानी रांची, भाषा हिंदी बोली जाती है, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू और स्थापना 15 नवंबर 2000 को हुई थी। अगर मैं यहाँ विधानसभा की सीट देखूं तो विधानसभा की बयासी सीट है, राज्यसभा की छः सीटें हैं और लोकसभा की कितनी सीटें हैं? चौदह सीटें हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए हम अब आगे बढ़ते हैं।
अगला प्रश्न, हाल में ही किस देश ने Arrow two multi layer aerial defence system का सफल परीक्षण किया है? चार ऑप्शन है, ईरान, फिलीपींस, इजराइल या रूस। तो दोस्तों इसका सफल परीक्षण किया है इजराइल ने। कैसे देखते हैं, चलिए। यह लंबी दूरी की बैलिस्टिक मिसाइलों से बचाव के लिए इसको बनाया गया है, ठीक है। अब ये क्या इजराइल का मकसद क्या है इसको बनाने के पीछे कि जो गाजा है और साथ-साथ में गाजा के साथ लेबनान, जो लेबनान है ये जो इसके पड़ोसी देश हैं, यहाँ से जा-, दागे जाने वाली कम दूरी की मिसाइलों एवं मध्यम दूरी की रॉकेट से अपनी सीमा की सुरक्षा करे, ठीक है दोस्तों। अब ये चीज़ें हैं क्या और कैसे इस ये काम करेगी? ये जो प्रणाली है ये वायुमंडल के बाहर से आने वाले खतरे को खत्म कर देती है, ठीक है दोस्तों। अब इसी के साथ साथ यूएई के साथ इसका ऐतिहासिक समझौता भी हुआ है दोस्तों, ठीक है। इजराइल ने फिलिस्तीन के वेस्ट बैंक इलाके में अपने दावेदारी को छोड़ने का ऐलान किया है, ठीक है दोस्तों। ऐसा करने वाला यूएई खाड़ी देश का पहला देश बन गया है जिसने किसके, इजराइल के साथ हाथ मिलाया है, ठीक है दोस्तों। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। भारत का पहला प्राइवेट रॉकेट इंजन जो कि एक ही बार में कई सैटेलाइट ले जा सकता है, उसका नाम क्या है? ऑप्शन है ध्रुव, चक्र, रमण और कलाम। दोस्तों इसका सही जवाब है रमण। चलिए देखते हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं यह इंजन कई उपग्रहों को एक ही बार में अलग-अलग कक्ष में स्थापित कर सकता है, ठीक है दोस्तों। यह क्या है, इसरो के पूर्व वैज्ञानिकों द्वारा स्थापित स्काई रूट भारत, ध्यान रखना दोस्तों, स्काई रूट भारत का पहला निजी अंतरिक्ष प्रक्षेपण वाहन बनाया है। किस कंपनी ने? स्काई रूट कंपनी ने। स्काई रूट कंपनी के सीईओ कौन है? जैसे कि आप देख रहे हैं पवन कुमार चंदाना, ठीक है। ये कंपनी हैदराबाद बेस्ड है, ठीक है दोस्तों। चलिए इसको ध्यान रखना। अब हम आगे बढ़ते हैं। हाल में ही कोरोना वायरस कोविड नाइन्टीन को विघटित अथवा समाप्त करने के लिए अतुल्य नाम से एक माइक्रोवेव स्टेरिलाइजर का अनावरण किसने किया? दोस्तों चार ऑप्शन है, अमित शाह, श्री रामनाथ कोविंद, नितिन गडकरी या नरेंद्र मोदी। इसका सही जवाब है नितिन गडकरी साहब ने। जैसा कि आप अतुल्य, ये आप देख रहे हैं अतुल्य, ये किसके साथ मिलकर बनाया गया है। इसमें जैसे दिखाई दे रहा है डाइट पूना की एक डेवलपमेंट माइक्रो सेंटर अतुल्या, जो कि कोरोना वायरस के जो कीटाणु हो उसको नष्ट कर सकती है। ठीक है दोस्तों, अब ये 50 से 60 डिग्री सेल्सियस में डिसइंफेक्ट करती है। यह नॉन मेटेलिक ऑब्जेक्ट को ही डिसइंफेक्ट कर सकती है। इसके समय कितना लगता है? 30 सेकेंड से एक मिनट। इसको कहीं भी हम ले जा सकते हैं या फिक्स कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, और ये किसके सहयोग से बनाया गया है? डीआरडीओ। ठीक है दोस्तों, डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ अट्ठावन में। और इसका टेस्टिंग कब शुरू हो गया था? मई 2020 में। ठीक है दोस्तों, चलिए अब हम आगे प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न, हाल में ही भारत में positive pay system, positive pay system की शुरुआत किसने की है? भारतीय रिजर्व Bank, भारतीय स्टेट Bank, गूगल पे या फोन पे? तो दोस्तों हाल में ही भारतीय रिजर्व Bank ने पॉजिटिव पे सिस्टम की शुरुआत की है। चलिए, जैसा कि आप देख रहे हैं भारतीय रिजर्व Bank शक्तिकांत दासा साहब, ये कौन से नंबर के गवर्नर हैं? ये 25वें नंबर के गवर्नर है। इसकी स्थापना 1 अप्रैल 1935 की हुई थी और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में है। चलिए ठीक है, अब ये देखते हैं कि ये सिस्टम क्या है। इसमें क्या कहा गया है, पचास हजार, पचास हजार या इससे अधिक रकम की चेक जारी करते समय खाता धारक को चेक के बारे में किसको बताना पड़ेगा? Bank को जानकारी देनी होगी। अब क्या जानकारी देनी होगी? जानकारी क्या देनी होगी? पहले तो आपको चेक नंबर बताना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, उसके बाद चेक की डेट बतानी पड़ेगी, उसके बाद जिसको आप पे कर रहे हैं यानी पेई का नाम बताना पड़ेगा, उसका खाता नंबर बताना पड़ेगा, रकम की डिटेल्स आपको बतानी पड़ेगी, और ये चीज़ें चेक के पीछे लिखना होगा। और चेक के दोनों हिस्से किसको साझा करने पड़ेंगे? Bank को साझा करना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आई थिंक आपको ये सारी जानकारी समझ में आई होगी। आगे ही ऐसे हमारे नए-नए वीडियो को देखने के लिए जुड़िए हमसे VECTOR EDUCATORS पर। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।